नमस्कार, मैं हूं प्रखर प्रकाश मिश्रा और आप देख रहे हैं cross fire. cross fire में हम आज आपकी मुलाकात ऐसी शख्सियत से करा रहे हैं जो भारतीय जनता पार्टी से तीसरी बार सदन में पहुंचे हैं। उनकी जिम्मेदारी है लोकसभा के अंदर जो भी कुछ घट रहा है वो प्रेस तक पहुंचाएं, यानी कि प्रवक्ता हैं भारतीय जनता पार्टी के और साथ ही साथ भारतीय जनता युवा मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। मैं बात कर रहा हूं ANURAG THAKUR की। अनुराग जी, ये जो नई जिम्मेदारी मिली है कि लोकसभा में जो कुछ घटे वो हम तक पहुंचाना है आपको, इसको आप कैसे देखते हैं और ये कितनी बड़ी चुनौती है?
एक नई जिम्मेदारी पार्टी ने दी है और मुझे लगता है एक अच्छे दिन वाली सरकार जब सत्ता में आई है तो सदन में जो भी घट रहा है, जो देश के हित में है, जो सरकार निर्णय कर रही है, उसको आपके माध्यम से करोड़ों लोगों तक पहुंचाना, जिसमें एक मीडिया बहुत बड़ा रोल अदा करता है, उसका दायित्व मिला है और इस दायित्व को निभाने के लिए मैं पार्टी का बहुत बहुत आभार प्रकट करता हूं कि उन्होंने जिम्मेदारी दी है।
आपने कहा अच्छे दिन वाली सरकार आई है, दो महीने बीत गए, महंगाई काबू नहीं आ रही है, लोग परेशान हैं, सावन है, शिवरात्रि है, रमजान है, ईद आने जा रही है, अभी भी चीजें महंगी हैं।
मैं आपसे बिल्कुल भी सहमत नहीं हूँ। पिछले चार वर्षों में अगर आप इन्हीं महीनों को देखें, जून से लेकर नवंबर तक आलू, प्याज, टमाटर, इनकी कीमतें बढ़ती थी, सौ सौ रुपये किलो तक जाती थी। हमारी सरकार ने आते ही पहले दिन उचित कदम उठाए। सभी राज्य के लोगों को दो बार यहाँ पर मीटिंग करने के लिए मंत्रियों को बुलाया, उनसे कहा कि होर्डिंग पर चेक रखना है और सप्लाई सिस्टम को ठीक रखना है। हमने जो कीमत पंद्रह रुपये से बढ़कर पच्चीस तीस रुपये तक गई थी वहीं पर रोक दी है, तीस पैंतीस तक भी नहीं जाने दी, उसके ऊपर भी नहीं जाने दी। ये किसी ने किया तो कुशल तरीके से हमारी सरकार ने किया है। एक्सपोर्ट ऑनियन प्राइस का एक प्राइस फिक्स किया है, मिनिमम एक्सपोर्ट प्राइस। पहले साढ़े तीन सौ डॉलर किया था, अब उसको पाँच सौ डॉलर कर दिया है। उससे कम वाले दाम पे कोई नहीं कर सकता है। तो इससे जो विदेशों में जाना था माल वो यहीं पर रुक गया, उससे कीमतें स्थिर रही।
जैसे ही आपने किया वैसे ही महंगा हुआ, यही तो शरद यादव कह रहे हैं।
नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं, उनकी जानकारी बिल्कुल गलत है। जब दाम बढ़े हमने उसके चलते एकदम से साढ़े तीन सौ डॉलर हमने उसका rate minimum export price fix किया और उसके बाद पाँच सौ भी उसको फिक्स कर दिया है और उसको हमने बढ़ने नहीं दिया। आज भी अगर आप मार्केट में जाएंगे क्यों हल्ला नहीं होता है? नहीं तो हम तो सड़कों पर उतर के हाहाकार मचाते थे। और ये महंगाई किसकी देन है? ये कांग्रेस जिसने दस साल सरकार चलाई। मैंने तो पहले दिन महंगाई पर चर्चा करते हुए कहा कि आपने सेल्फ गोल कर दिया है। हमारे निर्णय तो अब होंगे, एक महीने में सरकार का कोई निर्णय ऐसा नहीं हो जिससे महंगाई बढ़ती, उल्टा हमने रोकने के लिए निर्णय किए हैं। तो इसकी जितनी जिम्मेदारी जाती थी वो कांग्रेस के ऊपर जाती है। आखिर महंगाई क्यों बढ़ती है प्रखर भाई, इसके ऊपर मैं आपसे पूछना चाहता हूं।
सीधी सी
सप्लाई चेन एक बहुत बड़ा सिस्टम है। किसान तो पैदा करता है, देश के एक हिस्से में किसान उसको सड़क पर फेंक रहा है टमाटर को, लेकिन दिल्ली में उसको महंगा खरीदना पड़ता है। क्यों? सप्लाई चेन नहीं है। प्याज तो पैदा होता है ठीक, कमी कहीं नहीं, पहले से ज्यादा पैदावार हुई है, लेकिन कमी कहाँ है? सप्लाई चेन में है, कोल्ड चेन नहीं है। इसको किसने सुधारना था? सतासठ वर्षों में कांग्रेस कोल्ड चेन का सिस्टम पैदा नहीं कर पाई, सप्लाई लिंकेज नहीं इकट्ठी कर पाई। इसके लिए किसको दोषी? कांग्रेस को। लेकिन अब हमने कहा इसको पीपीपी मॉडल में आकर्षित एक मॉडल लेकर आएंगे ताकि इन्वेस्टर बड़े से बड़ा जगह जगह छोटे छोटे कोल्ड चेन की सुविधा बनाए, किसान उसको बेच पाए। एपीएमसी एक्ट ये किसान को मारने पर मजबूर कर देता था, इनको सेस लगाया जाता था, लोकल मंडियों पर देने के लिए बात कही जाती थी, आड़तियों के माध्यम से आने की बात कही जाती थी। हमने सीधे निर्देश दिए हैं कि फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स, फल और सब्जियों को एपीएमसी एक्ट से बाहर रखा जाए। किसान हिंदुस्तान के किसी कोने में बेचे, उसको खुली छूट होनी चाहिए, किसान को पूरा दाम मिले और आप जैसे उपभोक्ता को भी सस्ता दाम मिले। ये हमारी सरकार,
आपने कहा किसान को पूरा दाम मिले, मिलता नहीं है, गन्ने के पैसे अभी तक भुगतान नहीं किए गए।
ये भी हमने आके किया है। आप
पूरे उत्तर प्रदेश की हालत बुरी है, बिहार की हालत बुरी है।
मैंने नेताजी से कहा, मुलायम जी से, और इस सदन में हम लोगों ने कहा कि यूपी की सरकार केवल किसानों को दिखाने के लिए कोई सरकार ये निर्णय ले लेती है कि हम किसानों को मिनिमम सपोर्ट प्राइस ज्यादा देंगे, लेकिन सरकार का उसमें क्या योगदान है? कुछ नहीं। वो मिल वालों को कहते हैं आप ज्यादा पैसा दे दो, मिल वाला कहता है मैं पहले 600 करोड़ रुपए घाटे में मैं ज्यादा पैसा कहां से दूं, मैं मिल बंद करने के लिए तैयार हूं लेकिन मैं किसान को ज्यादा नहीं दे सकता। तो उसमें भूमिका कौन निभाएगा? कैटलिस्ट की भूमिका निभानी पड़ेगी तो प्रदेश या केंद्र की सरकार को। हमारी सरकार ने आकर हजारों करोड़ रुपया चीनी मिल वालों को देने के लिए कहा कि हम इनको देने के लिए तैयार होंगे बैंकों के माध्यम से, ये किसानों को उचित दाम दें, हमने ये साथ में शर्त रखी है। ये हमारी सरकार ने आकर,
ये किसानों का बकाया कब तक जाएगा?
ये हमने बैंकों के माध्यम से उनको पैसा देने की प्रक्रिया शुरू कर दी। अब शुगर मिल वालों को नीचे देना और केंद्र प्रदेश सरकारों को उनके साथ मिलकर ये इस झंझट को दूर करना है।
एक और बड़ी बात बार बार निकल के आती है कि ये सरकार कहती है कि हम हिमालय रेंज के अंदर बेहतर काम करना चाहते हैं और आप लोग कह रहे हैं ग्यारह स्टेट ऐसी है, अलग से इसका मंत्रालय बने। इसमें कितनी सच्चाई है? ये सिर्फ हल्ला है।
देखिए, प्राइवेट मेंबर बिल में उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक जी ने इस बिल को लेकर आए। मुझे भी उस पर बोलने का सौभाग्य मिला। बहुत सारे सदस्यों ने इसमें भाग लिया।
आप सच्चाई मानिए, समतल इलाकों में रहने वाले लोग पहाड़ी राज्यों के लोगों की दिक्कत नहीं समझ सकते। जो उत्तर प्रदेश में रहता है उसको उत्तराखंड के किसी भी कोने में रहने वाले व्यक्ति का दर्द नहीं समझ सकते, क्योंकि समतल इलाके में जो चीज़ तीस लाख रुपए की बनेगी वो पहाड़ी क्षेत्र में एक करोड़ रुपए की बनेगी। जो अधिकारी बंद कमरे में एसी दफ्तर में बैठा उस स्कीम को बना रहा है, वो ये समझ नहीं पा रहा वहां पर एनओसी लेना कितना मुश्किल है। वहां एक लाख की आबादी नहीं होगी शहर की, वहां हो सकता है दस हज़ार की आबादी हो, लेकिन उसको सुविधाएं एक लाख वाले की चाहिए जो समतल के क्षेत्रों में लोग रहते हैं, लेकिन उसको वो नहीं मिलता है। उसको कैसे दूर करेंगे आप? एक अलग मंत्रालय बनाइए जम्मू कश्मीर, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश के लिए, और उसमें नॉर्थ ईस्ट के आठ राज्यों को जोड़ा जाए। जब आप उनको जोड़ेंगे, उनकी दिक्कत को समझेंगे, तो आप उनकी समस्याओं का समाधान कर पाएंगे। नहीं तो आप कहेंगे 500 की आबादी वाले गांव को प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना से जोड़ना है। अब पहाड़ों में तो 100 की आबादी वाले गांव भी बेचारे दूर दूर क्षेत्रों में रहते हैं, तो सतासठ वर्षों के बाद भी वो सड़क से नहीं जुड़ पाए, उनको पानी की सुविधा नहीं, बिजली की सुविधा नहीं, तो क्या वो सारी उम्र उनको सुविधा नहीं मिलेगी? इसलिए इसके लिए अलग मंत्रालय बनना चाहिए ताकि उनकी समस्याओं को जानकर उसका समाधान कर पाएं और हम इन पहाड़ी राज्यों का विकास करवा पाएं। क्यों? मैं हिमाचल का उदाहरण देता हूं। हमीरपुर लोकसभा क्षेत्र से आता हूं। हिमाचल ने जब कारगिल का युद्ध हुआ तो सबसे ज्यादा बलिदान हिमाचल के नौजवानों ने दिया, सैनिकों ने दिया। चार परमवीर चक्र मिले, दो हिमाचल प्रदेश के लोगों को मिले। तिरपन नौजवानों ने शहादत दी। लेकिन जब भर्ती की बात आती है सेना में तो कहते हैं जनसंख्या के आधार पर करेंगे, हमारी आबादी सत्तर लाख है तो हमारा क्या कसूर है। हमारे शहादत देने वाले रणबांकुरों की कमी नहीं है, लेकिन भर्ती होने के लिए हमारे ऊपर प्रश्न चिन्ह उठाए जाते हैं। हिमाचल के लिए बजट का प्रावधान कम होता है क्योंकि सत्तर लाख की आबादी, लेकिन क्षेत्रफल देखें तो लाहौल स्पीति जैसा एक जिला ही कई राज्यों के दस दस जिलों के बराबर है।
आपने बात की बजट की, अभी 500 करोड़ रुपया केंद्र सरकार ने क्यों वापस ले लिया? जो स्पेशल पैकेज जाता है हिमाचल को, ये क्यों वापस लिया गया?
ये ना प्रदेश सरकार ने अभी तक हमें जानकारी दी है, ना किसी प्रदेश के मंत्री ने आकर अभी तक सांसदों से बात करने की इच्छा जाहिर की, ना ही हमें कोई संपर्क किया गया कि केंद्र सरकार के साथ इसको उठाया जाए। इसलिए मैंने कहा, जब मुख्यमंत्री जी आपके पत्र का जवाब तक ना देते हों तो सांसदों को कैसे पता चलेगा क्या कमियां थी उसमें, क्यों नहीं दिया गया। आखिर कहीं ना कहीं समन्वय प्रदेश सरकार को भी इस पर बिठाना चाहिए। कहीं दिक्कत होगी हम केंद्र सरकार से बात करेंगे।
तो हिमाचल तो सफर करेगा, क्योंकि मुख्यमंत्री से आपका 36 का आंकड़ा, इससे पहले आपके पिताजी की सरकार थी वहां, अब राजा साहब की सरकार है, तो हिमाचल सफर करेगा।
नहीं करना चाहिए। हम तो केंद्र से ज्यादा से ज्यादा प्रोजेक्ट लेकर आ रहे हैं।
लेकिन प्रदेश सरकार की मंशा ना हो खर्च करने की। बहुत सारे पैसे पिछले डेढ़ वर्ष में प्रखर जी ऐसे हैं जो केंद्र की परियोजनाओं से आए और प्रदेश सरकार उसको खर्च नहीं कर पाई, ऐसे के ऐसे वापस चले गए।
आप उठाएँगे ये बात संसद में, आप खत लिखेंगे या आप शिमला जाके मुख्यमंत्री को ज्ञापन देंगे?
मैं निश्चित तौर पर उठाऊँगा। अरे हमारे पत्र का जवाब नहीं आता।
तो फिर भी हार तो नहीं माननी है।
हम बिल्कुल नहीं मानेंगे, हम लोगों के प्रति, उनके विकास के प्रति प्रतिबद्ध हैं और हम केंद्र सरकार से हिमाचल की हर मांग को पूरा करवा के देंगे। अगर हम पचासी सीटें अपने मेडिकल स्टूडेंट्स को दिला सकते हैं एमबीबीएस की, तो हम केंद्र सरकार से अपनी मांगों को लेकर लड़ेंगे, हम लाएँगे, लेकिन प्रदेश सरकार की इच्छा शक्ति भी तो कहीं होनी चाहिए।
खास तौर पे आपने इच्छा शक्ति की बात कही, अब केंद्र में आपकी सरकार है, अब तो बेहतर दिन आने चाहिए, इच्छा शक्ति आपकी लागू होती। पैंसठ प्रतिशत युवा है इस देश के अंदर। आपने कहा था इन युवाओं को हम साथ लेके चलेंगे, नरेंद्र मोदी की सरकार आ गई, अब इन्हें रोजगार कैसे मिलेगा?
देखिए, कनेक्टिविटी बहुत बड़ी बात है। मैंने अपने लोकसभा क्षेत्र में ऊना से हम तक रेलवे लाइन पहुंचाई, अब उसको नंगल तक पहुंचाने, तलवाड़ा तक पहुंचाने की हम पूरा प्रयास कर रहे हैं। बीस करोड़ रुपया बजट में भी डलवा दिया है और ऊना से हमीरपुर का सर्वेक्षण भी मंजूर करा दिया। देश में केवल 18 सर्वेक्षण मंजूर हुए, उसमें से दो केवल मेरी लोकसभा क्षेत्र के हैं। भानुपल्ली बिलासपुर रेलवे लाइन के लिए आठ करोड़ रुपया हमने दिला दिया और केंद्र से जो सीमावर्ती क्षेत्रों के लिए रेल परियोजना है, हम उस एक हज़ार करोड़ रुपये में से भी पैसा लेंगे ताकि भानुपल्ली की बिलासपुर रेलवे लाइन के लिए पैसा इस साल भी खर्च हो सके। फोर लेन एक्सप्रेसवे किरतपुर से लेकर बिलासपुर सुंदरनगर के लिए मंजूर करा दिया है इक्कीस सौ साठ करोड़ रुपए का। हमीरपुर लोकसभा क्षेत्र के लिए नेशनल हाईवे से चार सौ साढ़े चार सौ करोड़ रुपया और मंजूर करवाया, जो सड़कों को चौड़ा करने का प्रावधान किया गया है। अब नितिन गडकरी जी से एक मीटिंग और हुई है जिसमें बाकी जो रोड है हमारे, उनको और चौड़ा किया जाए ताकि आने जाने के समय को कम किया जाए। इस पर हमारी प्राथमिकता से काम चल रहा है।
ये तो हिमाचल की बात हो गई। ANURAG THAKUR की जिम्मेदारी पूरे देश के युवाओं की है। आप भारतीय जनता पार्टी के युवा मोर्चा के अध्यक्ष हैं, आपकी भूख और बढ़नी चाहिए। आप युवाओं के संग जस्टिफिकेशन कैसे करेंगे? पूरे देश का युवा पूछ रहा है कि उसके अच्छे दिन कैसे आएँगे।
देश के युवाओं को ये अधिकार है पूछने का। मोदी जी की सरकार लाने में देश के युवाओं की बहुत बड़ी भूमिका है, युवा मोर्चा की बहुत बड़ी भूमिका है और इस बात का उत्तर मैं आपके चैनल पर देना चाहूँगा। सबसे पहली बात तो है कि सरकार की छवि कैसी है। पूर्व की यूपीए वन, यूपीए टू में भ्रष्टाचार इतना हुआ कि देश की छवि, सरकार की छवि बहुत खराब थी, निर्णय लेने की क्षमता नहीं थी और लगातार प्रोजेक्ट डिले होते थे, जिसके कारण रोजगार उत्पन्न नहीं होता था बल्कि कम होता चला जा रहा था। अटल बिहारी वाजपेयी जी ने उन्नीस सौ अठानवे में जब उनको सत्ता मिली तो तीन पॉइंट दो फीसदी विकास दर थी, जब वो छोड़कर गए तो 8.4 थी। मनमोहन सिंह जी उसको कम करके साढ़े चार फीसदी पर ले आए। हमारा सबसे पहला प्रयास है साढ़े चार फीसदी से इसको साढ़े पाँच छः फीसदी पर लाया जाए इस साल। और जो हमारा फिस्कल डेफिसिट है, जो घाटा है, उसको भी कम किया जाए, उसको चार पॉइंट एक फीसदी पर लाया जाए। एक बहुत बड़ी चुनौती है, लेकिन सरकार ने एक साफ छवि के साथ काम करना शुरू किया है। आपने पिछले कुछ दिनों में देखा होगा, सर्विसेज के सेक्टर में अट्ठावन प्रतिशत ग्रोथ हुई है केवल दो महीने के अंदर। बहुत बड़ा जंप है। आहिस्ता आहिस्ता इस बजट के कारण, सरकार की साफ छवि के कारण, जल्द निर्णय लेने की क्षमता के कारण यहां पर इन्वेस्टमेंट और बढ़ेगी। बिजली की कमी जो पूरे देश भर में है, उसको दूर करने के लिए कोल लिंकेज कैसे दी जाए, गैस लिंकेज कैसे दी जाए। पचास हजार मेगावाट के प्रोजेक्ट चौबीस हजार गैस लिंकेज के कारण नहीं बन पाए, पच्चीस हजार कोल लिंकेज के कारण नहीं बन पाए, इनको जल्द कैसे शुरू किया जाए, इस पर भी हमारी सरकार पूरी तरह से प्रयासरत है और देश को हम आगे लेकर जाएंगे और नौजवानों को उसी विकास से रोजगार मिलेगा, इस बात का मैं आपको विश्वास दिला सकता हूं।
ANURAG THAKUR का कहना है कि युवा थोड़ा सा साथ दे दें, थोड़ा सा सब्र करें, हम रोजगार देंगे। लेकिन यही युवा चाहता है, जानना चाहता है कि ANURAG THAKUR केंद्रीय मंत्रिमंडल में क्यों नहीं थे। जानेंगे इस ब्रेक के बाद।